नमस्कार, आप देख रहे हैं सिनेमाहौल। आज सजनी शिंदे का वायरल वीडियो का रिव्यू। फिल्म का नाम आप देख रहे हैं, उससे जाहिर है कि फिल्म में क्या होगा। जी हाँ, यह एक वायरल वीडियो पर केंद्रित फिल्म है जो आज के डिजिटल जमाने की बात करती है। इस फिल्म के निर्देशक MikhilMusale हैं। उन्होंने बेहतरीन कलाकारों की एक टीम संगठित की है और इस फिल्म का निर्माण और निर्देशन किया है। फिल्म के शीर्षक से स्पष्ट है कि यह सजनी शिंदे की कहानी है। उसका एक वीडियो वायरल हो जाता है और उस वायरल वीडियो के पीछे की वजह और फिर उसके परिणाम क्या होते हैं, इसी पर फिल्म केंद्रित करती है और कहीं ना कहीं यह संकेत देती है कि इस डिजिटल और इंटरनेट के युग में क्या-क्या मुश्किलें हो सकती हैं। एक छोटी सी लापरवाही से, एक छोटी सी भूल से और एक छोटी सी दिक्कत से। सजनी शिंदे टीचर हैं, फिजिक्स के टीचर हैं, अपने छात्रों के बीच पॉपुलर हैं। वह एक छुट्टी मनाने के लिए सिंगापुर जाती हैं और एक उनका पर्सनल इवेंट कह लें कि एक पर्सनल वीडियो वायरल हो जाता है, जिसके वायरल होने से उनकी बदनामी होती है और फिर स्थितियां इतनी दुरूह और मुश्किल हो जाती हैं कि वहां से पीछे लौट पाना मुश्किल हो जाता है। सजनी शिंदे गायब हो जाती हैं और पुलिस तहकीकात जारी होती है। यहीं पर बेला बारूद आती हैं, जिनकी भूमिका निमरत कौर ने निभाई है। यह फिल्म निमरत कौर की अदाकारी के लिए देखी जा सकती है। जिस सहजता से वह तहकीकात करती हैं और मामले की जड़ में पहुंचने की कोशिश करती हैं और फिर कैसे एक एक करके चीज़ें उद्घाटित होती जाती हैं और फिर हम जिन पर बिल्कुल शक नहीं कर सकते उन पर जाकर उंगली टिकती है और फिर यह भेद खुलता है। यह एक थ्रिलर भी है, यह एक रहस्यमय कहानी है जो धीरे धीरे प्रकट होती है और एक रुचि बनाए रखती है। हालांकि फिल्म में कोहेरेंस की कमी है, पटकथा में दिक्कतें हैं, जिसकी वजह से आप फिल्म के दरमियान उचट जाते हैं और आपकी संबद्धता कम हो जाती है। लेकिन बेला बारूद और बार-बार राधिका मदान के आने से एक रुचि फिर से पैदा होती है। इस फिल्म में कुछ मराठी कलाकारों ने काम किया है और क्या शानदार काम किया है, उनके लिए भी यह फिल्म देखी जानी चाहिए। लेकिन मेरे लिए तो यह फिल्म निमरत कौर की फिल्म है और उन्होंने मिली हुई भूमिका को, मिली हुई चुनौती को बहुत अच्छे तरीके से पर्दे पर पेश किया है। यह एक छोटी फ़िल्म है, अगर आप देखना चाहते हैं तो ज़रूर देखें, कोई जल्दबाजी ना करें। जी हाँ, शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद।